इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ चलिए जाद असमयना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बड़ो से पहले चैनल पे नहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके पासवाले नोडिफिकेशन बेल को दबा कर और जरूर क्लिक करेगा चलिए सिरू करते हैं इसके लिए आपको अपने लावा मॉइल फोन के सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाकर यहां पर सबसे नीच आना है अब इसमें देखिए दोस्तो आपको सबसे नीच आएंगे तो आपको यहां उप्सन में जागा अप टाइम का अब दोस्तो देखिए यह अप टाइम क्या होता है तो दोस्तो जितने देर से आपका मॉबाइल दोस्तो लगातार स्विच ओन है मतलब जितना देट से आपका फोन बंद नहीं हुआ होता है तो वह ही होता है अप टाइम जैसे दोस्तो मेरा मोबाइल जो है 631 गंटे 11 मिनिट और दोस्तो 50 सेकेंड से लगातार चल रहा है तो यह यहाँ पर अप टाइम दिखा रहा है और दोस्तो यह अप टाइम हमेशा चलता रहता है लेकिन दोस्तो जब आप अपने फोन को स्विच आफ कर देंगे या दोस्तो अगर आपका मोबाइल फोन स्विच आफ हो जाता है तो दोस्तो वहाँ पर दोस्तो अब time आपका हो जाता है reset और दोस्तो उसके बाद जब आप अपने mobile phone को switch on करेंगे मतलब खोलेंगे तब से दोस्तो एक second से लेकर आपके phone में फिर दोस्तो अब time दोस्तो चलने लगेगा मतलब आपका up time सुरू हो जाएगा तो दोस्तो अब time का मतलब यही होता है कि दोस्तो जब से आपका mobile phone लगातार switch on है मतलब कि दोस्तो जितने भी time जितने भी घंटे, minute या second से आपका phone लगातार switch on है तो वही होता है आपके phone का up time सो इस तरिके से आप up time चेक कर सकते हैं इलाबा के mobile में वीडियो पसंद आया है लाइक करिएगा चैनल पे नहीं सब्सक्राइब करिएगा